हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग कर रहे हैं फोर्थ क्लास की एनसीईआरटी Marigold का सिक्स यूनिट का second part, Scholar's Mother Tongue, यानी एक विद्वान की मातृभाषा। A learned pandit once visited the court of Akbar. एक विद्वान पंडित एक बार राजा अकबर के दरबार में पहुंचा। He told the king and his courtiers that he had mastery over many different languages. और उसने राजा और उसके दरबारियों को बताया कि वो बहुत सारी भाषाओं को जानता है। The pandit could speak many language fluently. और पंडित जो था वो बहुत आसानी से बहुत सारी लैंग्वेजेस यानी भाषाएं बोल सकता था। He was so fluent that no one could find out what his mother tongue was. और वो इतनी तेज़ी और इतनी आसानी से बोलता था हर भाषा को कि कोई भी नहीं बता सकता था कि उसकी मातृभाषा क्या थी। He challenged everybody. उसने प्रत्येक को चुनौती दी at the court to name his mother tongue, कि वह उसकी मातृभाषा बताएं। When everyone failed, जब हर कोई फेल हो गया, the challenge was taken up by Birbal. तो उस चुनौती को बीरबल ने ले लिया। बीरबल के बारे में तो हम ही सब जानते हैं कि वो कितने चालाक थे। That night Birbal went quietly to the pandit's room when he was asleep. उस रात बीरबल जो थे उसके कमरे में गए जब वो सो रहा था। He whispered into the pandit's ear, और उन्होंने पंडित के कान में थोड़ा सा खुसफुसाया। And tickled it with a feather. Tickled होना होता है गुदगुदी करना, और फेदर होता है एक पंख, तो उनके कान में पंख से गुदगुदी की। The pandit half awake, जो पंडित था वो आधी नींद में था, मतलब ढंग से सो नहीं रहा था, आधा जागा हुआ था। क्राइड आउट सडनली, और वो अचानक चिल्लाया। And shouted out words in his mother tongue, और उसने अपनी मातृभाषा में कुछ शब्द बोले। Birbal came to the court the next day and told everyone that the pandit's mother language was Telugu. और बीरबल अगले दिन दरबार में आए और उन्होंने सबको बताया कि पंडित की जो मातृभाषा है वो तेलुगु है। The pandit was surprised. पंडित जो था वो आश्चर्यचकित रह गया एंड एक्सेप्टेड द ट्रुथ, और उसने सच को स्वीकार लिया। King Akbar then asked Birbal, how did you find the truth? तो राजा अकबर ने बीरबल से पूछा कि भाई तुमने कैसे सच जान लिया? Birbal answered, in times of difficulty a person speaks only in his mother tongue. तो बीरबल ने उत्तर दिया कि जब भी कभी कोई कठिनाई में होता है कोई पर्सन, तो वो अपनी मातृभाषा ही बोलता है। He also told the king how he had gone to the pandit's room at night. और उसने राजा को ये भी बताया कि किस तरीके से वो रात को पंडित के कमरे में गए थे और सच को जान लिया था। तो ये स्टोरी फिनिश हो गई। चलिए क्वेश्चन आंसर देख लेते हैं। Reading is fun. Who came to the Akbar court?
राजा अकबर के दरबार में कौन आए? तो राजा अकबर के दरबार में एक विद्वान पंडित आए। A learned pandit came to the Akbar's court. Question two, what did he claim to know? उन्होंने क्या बात को क्लेम किया, क्या बताना चाहते थे वो? He claim that he could speak many language fluently. उन्होंने इस बात का दावा किया कि वह बहुत सारी भाषाओं को आसानी से बोल सकते हैं। Question three, how did he challenge everybody? और उन्होंने प्रत्येक व्यक्ति को कैसे चुनौती दी? Answer, he challenge everybody to name his mother tongue. उन्होंने सबको चुनौती ये दी कि कोई भी उसकी मातृभाषा का नाम बताए। Let's talk, तो ये तो आपको खुद करना है। Next exercise, look and fill in the column, one has be done for you. Column में कुछ एडवर्ब दिए हुए हैं तो उनको आपको फिल करना है। एक आपके लिए फिल किया हुआ है, जैसे क्वाइट का क्वाइटली, फ्लुएंट का फ्लुएंटली, एंग्री का एंग्रीली, सैड का सैडली, फियर्स का फियर्सली एंड जेंटल का जेंटली। नेक्स्ट है मैच द कॉलम. यहाँ कुछ वर्ड्स दिए हैं, उनको उसके पेयर के संग मैच करना है। तो ब्रश ले लेते हैं। किंग का होगा कोर्टियर्स, टीचर का होगा स्टूडेंट्स, डॉक्टर का होगा पेशेंट्स, मदर का होगा चिल्ड्रेन, लॉयर का होगा क्लाइंट्स, लॉयर जो है वो क्लाइंट्स को हैंडल करते हैं, और बस ड्राइवर का होगा पैसेंजर। तो ये तो आपकी मैचिंग भी हो गई, एक्सरसाइजेस भी हो गई, एक्सप्लेनेशन भी हो गया। आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में मेंशन करिए और पसंद आए तो लाइक का बटन ज़रूर दबाइए। एंड अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel.
पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।